यहो वासुज जैसा तक प्ärस्सेटेयो में आपको क्रार्श्टवाद चैप्टर के इंदर चाहता था नेुपोलिण खहशुंता के आपको की अलग पहस्चान के बारे में मनने आपको बताए इसके लावा जॉकुविन क्लब के बारे में भी थोड़ा को जिक्र किया गया था आज मैं आपको यूरोप में राष्टवाद के निर्मान के बारे में टॉपिक पढ़ानी जा रहा हूँ चलिए स्टार्ट करते हैं अगर आप मद 28 सदी के यूरोप के नक्षे को देखें तो उसमें वैसे राष्ट राज नहीं मिलेंगे जैसा कि ये आज है अगर हम लोग अठारवी सदी के अंदर यूरोप के अगर मैप को देखेंगे तो आपको यूरोप चुह है उस तरक नहीं दिखे जा जैसा कि आज है आज हम जर्मनी, इटली और स्विजेलेंड की रूप में जानते हैं तो वे तब राजसा ही डचियों और कैटोनों में बटे हुए थे जानि इस पे अलग-अलग वन्स ये राजाओं का सासन था डच जो थे उनका सासन था या कैटोनों जो थे उनका सास stay एक समुम होते थे जिनके सासको के स्वेत्त छेत्र थे और जो सासक होते थे इस छेत्र के उनका छेत्र जो वो स्वतंत्र होता था उसके किसी तरह कोई अधिकार जो होता था दूसरे का नहीं होता था पुर्वी और मद्द यूरोप निरंकुष रास्तंत्रों के अधीन थे और इन इलाकों में तरह तरह के लोग रहते थे वे अपने आपको एक समुहिक पहचान या किसी समान संस्कृति का भागिदार नहीं मानते थे अक्सर वे अलग अलग भासाएं बोलते थे और विभीन जाती समुहों के सदस्य थे यूरोप के अंदर उरोप का जो पूर्वी जो भाग जो था या अगर हम कह सकते हैं मद यूरोप जो था वो निरंकुष रास्तंत्र के अधीन थे और इन इलाकों पे तरह तरह के लोग रहते थे यानि यूरोप के पूर्वी और मद जो भाग होते थे उस पे निरंकुष प्रास्तंत्र यानि बिना किसी की उख उसके रहने वाले राजा जो होते थे उनका सासन था और उस छेत्र में रहने वाले लोग जो थे वो अलग-अलग भासा का इस्तमाल करते थे इसके अलावा वे अपने वे अपने आपको एक समुहिक पैचान या किसी समान संस्कृति का भागिदार नहीं मानते थे पुरा उधारं के तोर पर अस्ट्रिया हंगरी पर सासन करने वाला हैंस्पर्ग समराज कई अलग अलग छेत्रों और जनसुमों को जोड़ कर बना था इसमें एल्प्स के टिरॉल अस्ट्रिया और स्टूडेंट डेन जैसे इलाके के साथ साथ बो अलग छेतरों से मिलकर बना हुआ था कि इसके अंदर कौन-कौन से चेत्र था उसके बारे में आपको बता रहा है इसमें अस्ट्रिया स्टूडेंट लैंड जो है बहुमिया जो था इस जो था चेतर जो थे वह हैंस्पर्स समराज के के अंतरगत आते थे और ज्यादा तर सबें कुलीन वर्क के लोग होते थे आमीर वर्क के रवक होते थे और वह लोग जर्माया बर मैंगो करते हैं आंग्सवर्ग समराज में रॉंबादी और विनेशिय जैसे इतला भी भाहती कि सामिल थे यिसके लावा इस समराश के अंदर कुछ ऐसे भी छेतरते जहां पर इटली इटला भी भासा का इस्तमाल किया जाता था यानि कुछ ऐसे छेतरते जा जर्मन भासा और कुछ ऐसे भी छेतरते हैंस्वंग में जहां पर इटली भासा इटली की स्थानिय भासा का इस्तमाल किया जाता था हंगरी में आधे लोग मैग यार भासा ब आधा जो उसकी अबादी थी वो मैग्यार भासा का बूलते थे और बाकी जो बच जाते थे वो दूसरे भासा का इस्तमाल करते थे इन प्रभावसाली सम्हों के लावा हैंसबक समराज की सीमा रेखाओं के भीतर भारी संख्या में खेती करने वाले लोग अधीन अवस्था मे रहते थे और इसके अलावा यह जो जितने भी प्रभावसाली सम्हों थे जो के हैंसबक समराज के अंतरगत आते थे इसके अलावा कुछ और भी ऐसे लोग थे जो गरीब थे जिनके पास उपकी खुद की जमीन नहीं थी जैसे उत्तर में बुहमियन और स्लोवाक कार्नीव कार्नीवोला में स्लोवेंस दक्षिन में क्रुएट तथा पूरव की तरफ ट्रॉसलेवेनिया में रहने वाले रामवन लो तिसमें बतार आपका स्लोवाक ध्यान रखिएगा स्लोवेंस क्रुएट और ट्रॉस्वेनिया यह कोई ऐसे समूर्थ है जो काफी गरीब थे जो क नहीं था जिस तरह से हैंस्पक समराज के अंदर इतना ज्यादा समूहिक फरक्ष जो नहीं अजर आ रहा है उससे हम दीख सकते हैं कि वहां पर राजनीति केक्ता जो थी वो नहीं बन पाती बोरा है कि इन तरह तरह के समूह का आपस में बाहनने वला तत्व केवल समराट के प्रती सबके इंडिश्ठा थी अगर इन सभी इतने सारे समूह को अगर कोई बान सकता था तो वो था अपने राजा के उपर बिश्वास उसी को लेकर ये सारी लोग जो थे वो एक दूसरे के साथ जूड़े हुए थे राश्टवाद और राश्ट राज का विचार कैसे जिसमें आपका अश्ट्री है हैंग्रिय इसके यलावा आपको कुछ छेत्र ऐसे थे जिस पे रासाहियों का डच्यों का और कैट्वनों के रूप में ये अलग लग छेतर में बटे हुए थे हैंस्बक्स अम्राज के बारे में इसमें बताया गया है जिसमें अलग लग है उसके अलावा आपका कार्नॉवाला हो गया कार्नुवाला में हो गया स्लोवीनिस नोभ गया को गया यह सारे लोग जी इसको तो अडरलाइन कर लिजिए अप्ना ये सारे लोग रहते थे चले कुलीन वर्ग नया मद्ध वर्ग समाजियों का राणितिक रूप से जमीन का मालिक कुलीन वर्ग येरोपिय महादीब का सबसे प्रभाव साली वर्ग कुलीन वर्ग जिनका जमीन पर सबसे अधिकार होता था काफी ज़्यादा समरिद होते थे और उनका प्रभाव भी समाजी को अरानितिक दोनों पर बहुत ज़्यादा होता था इस वर्ग के सदस एक साजा जीवन सैली में बंदे वे थे जो छेत्रिय विभाजनों के आरपार व्यापत थी इस वर्ग के अंदर यानि कुलीन वर्ग के अलग थी बोरा है कि वे ग्रामी इलाकों में जायदाद और सहरी हवेलियों के मालिक थे रागनिती कारियों के लिए तथा उच्च वर्गों के बीच वे फ्रेंच भासा का प्रियों करते थे उनके परिवार अक्सर वेवाइक बंदनों में आपस में जुड़े होते थे या अलगा अलबा जायदा तर फ्रेंच भासा के स्तमाल करते थे ये लोग मजबूत थे जन संख्य के अधिकांस लोक रिशक थे पक्षी में जादा तर जमीन पर क्रयाधार और छोटे कस्तकार खेती करते थे जबकि पुर्वी और मद्ध हेरोप में भूमी विशाल जागिरों में बटी थी जिस पर भूदास खेती करते थे इसके अलावा इनके अलावा ज्यादा तर यह रोप में ऐसी संख्या थी जो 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 बड़े छेतर पर खेती जो था वो करते थे इसके अंदर आपका भूदास लोग होते थे जो कि पुर्वी रोप में जो कि पुर्वी रोप में जहां पर कुलीन वर्ग क्या अधिकार होता था वैसे छेतरों पर यह लोग उनके गुलाव होकर खेती किरिया जो थी वो पुगल करते थे पक्षिम और यूरोप पक्षिम और मद यूरोप के हिश्चों में अद्योगी हुआ कि और प्रिद्धी से सहरों काष दो։ तो काुड़े हुआ समय समय थे गुद्धी पर कुछ दो अस्तितो जिनका अस्तितो बजार के लिए बजार के लिए उठ्पादन पटिका हुआ इंग्लेंड में और दोगी करन 18 सदी के दूसरे भाग में आरब हुआ निकिर फ्रांस और जर्मानी के राज्यों में कुछ हीशो में यह 19 सदी के दोरान ही हुआ था इस प्रकिरे का फल्सुरूप नए समाजी करस्तितों में है स्रमिक वर्ग पता रहा है कि इंग्लेंड में अध्योगी करन जो थे बहुत पहले ही स्टार्ट हो चुका था मगर फ्रांस और जर्मानी के राज्यों में कुछ हीशो में यह 19 सदी में काफी त्वर लेट शुरूआ था और इससे एक नए वर्ग का उदे हुआ श्रमिक वर्ग मदवर्ग जो अध्योगपती वैपारी तता सिवा छेतर के लोग से बने हुए थे बोरा है कि इस प्रिकरिया के फर्सुर्व एक नए समाजी के स्टित्व में है श्रमिक वर्ग के लोग और मदवर्ग जो अध्योगपती वैपारी और सिवा छेतर के लोगों से बने हुए दो तरह की वर्ग जो कॉबरा क्याओं, बैदन कारें करेंकों पूरा करते थे, दुसरा मद्वर्ग पुरा कुलीन का विशirst आदिकारों की समापति के बाद सिक्षित और उदारवादी मद्वर्गों के बीच श्टी एक्जा के विचार लोगप्रीय हुए यानि जब फ्रांस में कुलीनों का विश्य सदिकार समाप्त कर दिया गया तो उसके बाद सिक्षित और उदारवादी मद्वर्ग के बीच ही कुलीन वर्गों के बीच जो मद्वर्ग जो था सिक्षित मदवर्ग जो था उनी की बीच में राष्टवाद की एकता का भाव जो था वो काफी जदा लोग प्रिये हुआ था उदारवादी राष्टवाद के क्या मैने थे गोरा उरोप में उनिस्वी सदी के सुरुवाती दस्कों में राष्टी एकता से संबंदित मिचार उदारवाद से करीब से जुड़े हुए उदारवाद यानि आजादी नए मदवर्ग के लिए उदारवाद का मतलब थो वैक्तियों के लिए आजादी और कानून के समक्सब की बराबरे राणितिक रूप से उदारवाद एक ऐसी सरकार पजोर देता था जो सहमाती से बनी हो फ्रांसेसी करांती के बाद से उदारवाद निरंकुष सासक और पादरी वर के विशे साधीकारों के समापती सम्विधान तता संसदिय प्रतिरीधी सरकार का पक्षदर था पता रहा इसमें कि उनिस्वी सदी के मेराश्टी एकता से सम्बंदित विचार में उदारवाद सब्द जो था हूँ काफी नजदीक से जुड़ा हुआ था उदारवाद का और फिता है अजादी उदारवाद का मतलब होता है कि व्यक्तियों के लियाजादी और कानून के समख सबकी बराबरी उदारवाद एक ऐसी सरकार पर जोड़ देता है जो सबकी सहमती से बनी हो जिसमें निरंकुष सासों को अपादरी और के विशिय सादिकारों की समापती हो सम्वेधान और संसती प्रतिनिती सरकार के पक्ष में पक्षदर था उनिस्वी साताबदी में सदी के उदारवादी निजी समपत्ती के स्वामित्यों की अनिवारता पे भी बल देते थे यह उदारवादी आरा जिसके अंदर मद वर के सिक्षित पढ़े लिखे लोग जो थे वो इसके अंदर सामिल थे और वो निजी समपत्ती के स्वामित्यों जो उनकी निजी समपत्ती अगर किसी होती थी तो उसका वो विरूध नहीं करते थे बुरा है लेकिन यह अभी जोरूरी नहीं था कि कानूं के समक्ष बराबरी का विचार सब के लिए मत अधिकार के पक्ष में था आपको आप याद करें कि करांती करारी फ्रांस उधरवादी प्रजयतंत्र का पहला रानितिक प्रियोग था रहा मत देने और चुने जाने का अधिकार के वड़ संपत्ति वान पुरसों को ही दिया जाता था बुरा संपत्ती वीहिन पुरुस और सभी महिलाओं को रानितिक अधिकारों से बचीत रखा गिता कि और थोड़े समय के लिए जौकुबिन सासन के समय सभी वेश्क पुरुसों को मत अधिकार प्राप था मगर नेपूली के सहिता पुना सिमित मत अधिकार वापस आई और उसने महिलाओं को और वेश्क धर्जा देते हुने पिताओं और पतियों के अधिन कर दिया था पता रहा है कि इसके पहले भी हम देखते हैं कि फ्रांस के अंदर जब राश्तंत्र था तो उस समय भी लोगों को वोड़ देने का अधिकार था मगर वैसे लोगों को जो सबसे यादा टैक्स चुका सकते थे और महिलाओं को उस समय वोड़ देने का अधिकार नहीं दिया बनाया गया था, इस ने सारे लोगों को मत देने का अधिकार जो था वो दे रही है था, उसमागर उसके बाद जब ने पूलियन सक्थाम आया तो इसने दुबारा से महिलाओं को वोड देने के अधिकार से बंचित किया और आर्थिक शेतर में उदारवाद बजारों की मुक्ति और चीजों तता पुंजी के आवगवन पर राज्य दोरा लगाए गया नियंत्रों को खतम करने के पक्षमेत यह आप उदारवादी के बारे में बता रहा है अगर हम लोग देखे तो आर्थिक शेतर में कि यह जोरदार मांग थी आये दे उसे हम लोग थोड़ा देखे बोरा है कि हम उनिस्वी सदी के पहले भाग में जर्मन भासी इलाकों को धारान लें किस तरह से मद्वर्ग जो था उनकी सबसे बड़ी मांग क्या थी जिसके अंदर बजार को पूरी तरह से मुक्त रखा ज के प्राशाशनी कदमों में अनगीनत छोटे प्रदेशों से 49 राज्यू का एक महासंग बना यह में से प्रतेक को अपनी मुद्रा और नाप तौल पर नाली थी 1833 में हैंबर्ग से नियूरंबर्ग जाकर अपना माल बेचने वाले एक वेपारी को 11 सीमा सुल्क नाकों से गुजरना पड़ता था यह बता रहा है आपका हैंबर्ग और नियूरंबर्ग के बीच में जितने भी वेपारीक श्रंक से जुड़े लोग होते थे उनको लगभग कितने नाकों से गुजरना पड़ रहा है इसमें 11 सीमा सुल्क नाकों से गुजरना पड़ता था यह उनको 11 जगा पर सुल्क जो था वह देना पड़ता था और हर बार और हर बार लगभग 5% सीमा सुल्क देना पड़ता था सुल्क अक्सर वस्तू का वजन का याकार के अनुसार लगाए जाते तो इसके पहले में मैं आपको बताया था कि जो समराज था उसके अंदर नापतोल की पढ़नारी जो थी वो एक समान नहीं थी जिसके चलते टैक्स जो थे थे वो अलग-अलग होते थे जैसे उधारन में आपको दे रहा है नाप तो चुकि हर छेत्र के अपनी नापतोल विवस्थे यता हिसाब लगाने का समय लगता था मसलम कपड़े के नापने का पैमाना एले था जिसकी लंबाई जगा बदलने के साथ घरती बढ़ती थी अगर हम लोग एक एल कपड़ा फ् सेंटिमीटर और फ्राइम बर में 53.05 सेंटिमीटर तो यह अलग लग छेत्र में इसका जो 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 पैमाना था एले जिससे मापा जाता उसमें काफी ज्यादा अंतर जो था वो हमें दिखाई देता है यह टॉपिक काफी इंपोर्टेंट जॉल वॉराइंस त्यान रखेगा जिसने इस तरह के सीमा सुन को खतम कर दिया था यह निपूलियन सहीता के द्वारा ही लागू किया गया था जिसमें उन चालिस राज्यों के मिला कर एक महासंग जो था वो बनाया गया था बूरा है कि नए वानिजिक वर्ग ऐसी प्रसितियों को आर्थिक मिनमे और विकास में बाधक मानते हुए एक ऐसे एकिकरित आर्थिक छेत्र के निर्मान के प्रक्ष में तर्ग दे रहा था जहां वस्तु लोग और पुंजी का वगमन बाधा रही थो 1834 में प्रासा की पहल पर एक सुन्क संग जॉलवराइन प्रासा की पहल पर एक संग जो था उसका निर्मान किया गया जिसका नाम जॉलवराइन था जॉलवराइन था जिसमें अधिकान जर्मन राज सामिल थे इस संग ने सुन्क अवरोदों को समाप्त कर दिए और मुद्राओं की संख्या दो कर दी जो इससे पहले तीस से उपर थी इसके लावर रेलवे के जाल ने रतिसीलता बढ़ाई और आर्थिक खितो और राष्ट कि लहर ने मजबूर पर बता रहा है कि नया वानेजिक वर्ग जो था उसने कि संघ का निर्मान किया जिसका नान था जॉलग वराइन जिसने इस तरह के सीमा सुन्क को जो कि इसके पहले 11 सीमा सुन्क पे अलग अलग जगा पे उनको टैक्स देना पड़ता था उसको उन्हो पढ़ा जेगा ठारो सो पंद्रों के बाद एक नई रूडी बाद